Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो ये बुधवार के दिन का ही वीडियो है, सुबह के साढ़े सात बज रहे हैं। तो ये ना अपलोड थोड़ा सा लेट होगा, जो है दो तीन दिन लग जाएंगे, लेट ही पहुंचेगा आप सबके पास। तो सुबह का टाइम है और मैं यहाँ पे जो है बना रही हूँ तन्मय के लिए टिफ़िन, तो मैगी बना रही हूँ आज। तो हो क्या रहा है ना कि उसका लंच जो है बहुत कम टाइम के लिए हो रहा है, स्कूल बहुत लेट का हो गया, साढ़े नौ का है और छुट्टी हो रही है ढाई बजे। तो बीच में सिर्फ दस पंद्रह मिनट का ही लंच ब्रेक होता है। तो उसमें ना ये पूड़ी सब्जी या कुछ इस टाइप का देती हूँ ना तो वो खा के नहीं आता है, या एक दो खाता है और छोड़ देता है। तो इसलिए ना मैगी बना रही हूँ कि ये रहेगा ना तो अच्छे से खा लेगा जो है, मतलब कुछ ऐसा रहे कि मतलब अच्छा भी लगे और बच्चे जल्दी खा भी लें, तो इसी वजह से मैगी बना रही हूँ। और खाने में जो है दाल चावल सब्जी बन गई है। सब्जी वही अभी मैंने निकाला है कढ़ाई में से, तो आलू बैंगन और पालक की सब्जी बनाई है आज। तो सुबह का नहाना धोना भी मेरा आज हो गया है, क्योंकि कल प्रदोष था, व्रत था मेरा, तो वही आज सुबह मैंने नहा लिया। लेकिन पूजा अभी नहीं की है क्योंकि उतना टाइम नहीं था, पूजा करती तो फिर लेट हो जाता इन सब में। तो मैंने सोचा कि ये सब निपटा ही लेती हूँ पहले, उसके बाद ही पूजा करूँगी। तो बस इधर मैगी में जो है पानी वगैरह डाल दिया है, तो ये होते रहेगा। आ, वैसे इसको मैं बाद में भी बना सकती थी, लेकिन जब खाना बना ही रही थी तो सोचा साथ के साथ इसको बना लूँगी ना तो जल्दी खाली हो जाऊँगी, तो फिर पूजा कर लूँगी। तो वही है, ठंड में ना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है पूजा करने में। आ, सुबह मतलब गर्मियों का क्या रहता है ना कि कपड़ों की चिंता नहीं रहती है, हम कुछ भी पहन लिए गाउन वगैरह और उसी पे हैं। और ठंड में है कि पूरा अच्छे से जो है स्वेटर वगैरह पहन के ही रखना पड़ता है और फिर पूजा के लिए साफ रखना पड़ता है, तो ये सब दिक्कतें होती हैं। तो बस रोटी बनाने के बाद मैंने उनको खाना दे दिया था, वो चले गए हैं। और अभी यहाँ पे मैं कर ले रही हूँ पूजा। तो नीचे की पूजा कर ली है, उसके बाद आई हूँ यहाँ पे ऊपर, तो सूर्यदेव को जल दे दिया है और तुलसी माता को भी। तो अभी जो है पूजा मेरी समाप्त हो जाएगी। और ठंड का ना मतलब हवा, धूप हो जा रही है, धूप तो निकल जा रही है, लेकिन इतनी तेज़ हवा चल रही है ना बुधवार के दिन, मतलब बहुत तेज़ हवा थी। और धूप का तो मतलब डेली निकल जा रहा है बारह एक बजे तक, लेकिन मौसम ठंडा काफ़ी है जो है। तो बस वही तन्मय भी फिर स्कूल चला गया, पूजा वगैरह मैंने कर लिया था, उसके बाद वो स्कूल गया, तो वो भी चला गया। उसके बाद फिर पापा को खाना दिया, तो उसके स्कूल जाने के तुरंत बाद पापा को खाना दे देती हूँ। वही वो निकलता है घर से, उसके बाद तुरंत रोटी बनाती हूँ, पापा को खाना देती हूँ।
तो कुछ देर इधर उधर के कुछ और भी काम रहते हैं, चाय वगैरह वही फिर पिया, तो उसमें थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट चला जाता है। उसके बाद यहाँ पे कर ले रही हूँ किचन की क्लीनिंग। लेकिन ये है ना कि सुबह नहा लो ना तो जैसे लगता है कि बहुत सारे काम जो है निपट गए हैं, बहुत रिलैक्स फील होता है। और जो है ना सुबह मतलब ये जल्दबाजी या घबराहट टाइप का नहीं होता है कि जल्दी जल्दी करो, नहीं नहाना है, पूजा करना है। नहा के अगर पूजा कर लिया जाए ना तो बहुत सही रहता है सुबह सुबह। लेकिन डेली नहीं हो पाएगा क्योंकि सुबह ना नहाने के बाद बहुत ज़्यादा ठंड इस समय लग रही है, तो नहाने लायक बहुत सुबह तो नहीं है। तो बस यहाँ पे किचन वगैरह क्लीन करने के बाद आ गई हूँ यहाँ पे बेडरूम में, बेड वगैरह सही कर ले रही हूँ। तो ये कंबल कल मैंने धुला था, तो कल जो है सूख गया था, लेकिन कल ना धूप थोड़ी सी तेज़ निकली थी तो मुझे लगा कि आ, अब इसको नहीं भी बिछाऊंगी तो शायद हो जाएगा, क्योंकि इसमें तो सोते हैं नहीं हम लोग रात को, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। लेकिन आज सुबह क्या हुआ कि ठंड इतनी ज़्यादा बढ़ गई, गलन पूरा, तो फिर मैंने सोचा नहीं बिछा देती हूँ, अभी दस पंद्रह दिन इसकी ज़रूरत जो है पड़ेगी, तो इसको बिछा दिया है और सब बेड वगैरह तकिया वगैरह सब कुछ सही कर दिया। उसके बाद आ गई हूँ यहाँ पे तन्मय के रूम में। तो इसको भी मैंने बहुत ज़्यादा मतलब एक दिन अगर अच्छे से सफाई कर देती हूँ ना तो अगले दिन थोड़ा सा मतलब आ, समेटना होता है यही कंबल वगैरह, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है। और ये वाला रूम तो बहुत ज़्यादा गंदा नहीं होता है, बहुत हल्का फुल्का। गर्मियों में तो इसी रूम में हम लोग दिन भर रहते हैं, सब लोग इसी रूम में रहते हैं क्योंकि इसमें एसी लगा हुआ है, तो तीनों जन जो है इसी में रहते हैं जब ज़्यादा गर्मी पड़ती है मई जून वाली, तो तो उस टाइम ये वाला रूम ज़्यादा वो होता है। और अभी तो ठंड में हम लोग उस वाले रूम में ज़्यादा रहते हैं। तन्मय तो ये अपने रूम में ही रहता है, उसको पढ़ाई वगैरह करनी होती है तो वो इसी में रहता है। बाकी हम लोग जो है, हम दोनों लोग उस वाले रूम में, वही खाना पीना और सोना सब कुछ उसी में होता है। तो बस यहाँ पे झाड़ू लगा ली है और उसके बाद जो है पोछा लगा रही हूँ। डस्टिंग भी हाथ के हाथ थोड़ी बहुत जो डेली वाली होती है उसको करती ही जाती हूँ। कभी झाड़ू लगाने से पहले भी हो जाता है, कभी झाड़ू लगाते लगाते करती जाती हूँ। और जब कभी इत्मीनान से करना होता है तब फिर झाड़ू लगा लेती हूँ, उसके बाद करती हूँ। तो आज ना मुझे थोड़ी सी जल्दी है क्योंकि ये सारे काम निपटा के ना मतलब अभी क्या शाम को मुझे निकलना है मायके के लिए। तो वही मैंने बताया था ना कि मेरे बड़े पापा एक्सपायर हो गए हैं, तो उनकी जो है गुरुवार को तेरहवीं है, तो आज शाम को जो है मैं निकलूँगी।
तो कुछ काम सोच रही हूँ एक्स्ट्रा जो है निपटा के जाऊँ कि इन एक दो दिन ना रहूँ ना तो बहुत ज़्यादा इन लोग को दिक्कत ना हो। तो वही है, हम housewife को या हम औरतों को घर से बाहर निकलना भी होता है ना, एक दो दिन के लिए भी कहीं जाते हैं तो पूरा शेड्यूल बना के कैसे क्या घर में क्या दिक्कत परेशानी मतलब किसी को ना हो, हर चीज़ ये सोचते रहते हैं और हर चीज़ समेट के अच्छे से रख के तभी जाते हैं, व्यवस्थित करके ही जाते हैं। तो बस वही जो कपड़े थे धुलने वाले उनको धुल दिया है कि कल ना रहूँ तो कोई कपड़े वगैरह किसी को कोई ज़रूरत ना पड़े। तो बहुत ज़्यादा कपड़े तो नहीं है, डेली के डेली दो चार हो रहे हैं तो मैं धो ही देती हूँ कि वही है कि धूप वगैरह का कोई ठिकाना नहीं रहता है, कब धूप अच्छी निकले कब ना निकले। तो जब भी निकलती है धूप तो मैं धो ही देती हूँ। तो तन्मय के इनर वगैरह सब मैंने धो दिया आज ही कि कल तो गुरुवार भी वैसे भी रहेगा तो वैसे भी कपड़े नहीं धोती हूँ और इस वजह से भी धो दिया कि उसको शायद ज़रूरत पड़े पहनने की, तो ये सब धो दिया, तो फैला दिया है कपड़े वगैरह। उसके बाद आ गई हूँ फिर से किचन में। तो यहाँ पे कुकर में तेल डाल के आलू कट करके डाल दिए हैं मैंने और इधर जो है कढ़ाई में मटर डाल डाल दे रही हूँ, जीरा थोड़ा सा डाल के तेल में। तो ये मटर और आलू के जो है पराठे बनाने हैं मुझे रात के लिए। तो सोच रही हूँ ना कि मतलब वही है कि निकलने से पहले ना पराठे वगैरह बना दूँ कि रात को इनको ना बनाना पड़े। तो ये तो बोले थे रहने देना मैं बना लूँगा, लेकिन वही है हम औरतों का कि अपना मन ही नहीं मानता है। हम सोचते हैं कि किसी को कोई परेशानी ना हो, हम रहें तब भी या ना रहें तब भी हम उतना कुछ समेट के ही जाएं, इतना कुछ करके जाएं कि किसी को दिक्कत ना हो। तो बस वही डाल दी हूँ और इधर जो है आटा लगा ले रही हूँ। अभी खाना मैंने नहीं खाया है तो सुबह का नाश्ता किया ही है, तो खाना ना अभी इन सबको बनाने के बाद जो है आ, खाना खाऊंगी। तो सोचा तो था मैंने कि सारा कुछ तैयार कर दूंगी, ये फिर रात को पराठे बना लेंगे गरम गरम, उसके बाद सब लोग खा लेंगे। लेकिन फिर जाते टाइम पे ना थोड़ा सा समय मेरे पास एक्स्ट्रा था, टाइम था, तो मैंने इसको बना भी दिया कि बना के रख दे रही हूँ और जब खाना होगा तो फिर से लोग गरम करके खा लेंगे। कल सुबह का खाना तो इनको बनाना ही पड़ेगा, तो वही रहता है कि कम से कम एक टाइम जिस दिन जा रही हूँ उस दिन ना बनाना पड़े। ऐसा रहता है मेरा कि मतलब जब भी जाती हूँ ना तो जिस दिन जाती हूँ उस दिन दोनों टाइम का खाना, सुबह भी जाती हूँ तो कोशिश यही रहती है कि दोनों टाइम का खाना बना के ही जाऊँ। और सुबह भी ऐसा है ना कि वही है कि इनको जाना है आठ बजे ही, तो पूरा खाना बनाना सबको देना मतलब तन्मय भी यहीं रहेगा तो थोड़ी सी दिक्कत होती है, उसको स्कूल भी जाना रहेगा तो ये सब प्रॉब्लम हो जाती है। और हम औरतें ना ये सारी चीज़ें manage कर लेते हैं और फिर हमको घर पे रहना होता है तो हम अपना सब कुछ अच्छे तरीके से manage कर लेते हैं। लेकिन वही है, हस्बैंड लोग को जाना होता है ऑफिस भी, और अगर हमारे ना रहने पे ऑफिस भी जाना है और घर का काम भी करना है, और उनकी आदत भी नहीं होती है घर के काम करने के, किचन के काम करने के, तो थोड़ी सी दिक्कत होने लगती है। तो बस यहाँ पे ये स्टफिंग मैंने तैयार कर लिया है, आलू वगैरह मैश करके सारे मसाले सारे कुछ मिला दिए हैं और अभी मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी। स्टफिंग तैयार करने के बाद मैंने चटनी भी पीस ली हरे धनिए की और एक डेढ़ घंटे बाद वही बनाया फिर पराठे, लेकिन उस टाइम पे वीडियो नहीं बनाया क्योंकि जाने की जल्दी थी ना, तो जल्दी जल्दी में वीडियो नहीं बनाई। तो आज के वीडियो का एंड यहीं पे कर रही हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank.